दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SP HELP TECHNICAL पर। तो आज के video me मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूं कि आप अपना US tax information form पूरा भरेंगे कैसे। लाइव आपको चल के पूरा फॉर्म भर के दिखाऊंगा, अप्रूव्ड करके दिखाऊंगा। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, जिनका जिनका चैनल मोनेटाइज हो चुका है या मोनेटाइज अभी अभी नया नया हुआ है, चाहे पुराना हो चाहे नया हो, सबको क्या करना है, अपना US tax information form भरना है, नहीं तो आपका काफ़ी पैसा कट जाएगा। ठीक है, अब रही बात us tax information होता क्या है, ठीक है, कितनी अर्निंग पे आपको यूएस टैक्स देना पड़ेगा, मतलब किस अर्निंग पे देना पड़ेगा, ठीक है, इसको कब तक भरना है, जो भी, और कितना परसेंट आपको टैक्स देना है, जो भी इसका सारा डिटेल्ड video मैंने पाँच छः मिनट का video शायद है बना दिया बना दिया है पहले ही, और उस video का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। जिसकी इच्छा होगी, जिसको समझना होगा, जानना होगा कि आखिर ये है क्या, तो उस video को देख के आप समझ सकते हैं। इस video में मैं केवल आपको पूरा फॉर्म भर के दिखाऊंगा और जैसे ही आपका फॉर्म सबमिट होगा आप लास्ट में भी देखेंगे कि आपको पूरा अप्रूव्ड या ग्रीन ग्रीन वहां पे दिखा देगा। तो क्या करना है, कैसे करना है, चलिए हम चलते हैं अपनी स्क्रीन पे और सारा चीज़ लाइव आपको पूरा फॉर्म, फॉर्म बहुत लंबा है इसलिए आप लोग ध्यान से देखिएगा क्योंकि काफ़ी ढेर सारी डिटेल उसमें भरनी है, तो लंबा फॉर्म है इसलिए जब उसको सही से आप ध्यान से देखेंगे तो सारी चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। तो चलिए चलते हैं हम अपनी स्क्रीन पर।
तो अब आपको क्या करना है, इसी मैनेज आपको कर देना है, चाहे यहाँ पे क्लिक कर दीजिए मैनेज टैक्स इन्फो, चाहे यहाँ पे क्लिक कर दिए, ठीक है। तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो चलिए हमने कर दिया मैनेज टैक्स इन्फो पे, जैसे ही हमने किया क्लिक तो ये देखिए आपका आगे प्रोसेस ये इस प्रकार से होगा, पेज खुलेगा नया, ठीक है। अब आपको देखिए यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, ऐड टैक्स इन्फो, ठीक है। ये देखिए नीचे सबसे ये देखिए ऐड टैक्स इन्फो, ठीक है। तो कहने का मतलब जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक बार ये फिर से आपको वेरिफिकेशन लेगा। वेरिफिकेशन मतलब कि आपका जो एडसेंस अकाउंट खुला है आपको फिर से पासवर्ड डालना पड़ेगा, वेरीफाई करना पड़ेगा कि आप ही अपना अकाउंट में ये काम कर रहे हो। तो आप जैसे ही अपना अकाउंट में पासवर्ड डालेंगे तो उसके बाद आपको नेक्स्ट पेज मिल जाएगा कुछ इस प्रकार। तो देखिए इस प्रकार का आपका पेज खुल जाएगा। अब सिंपली इसमें देखिए दो ऑप्शन दिखा रहा है, इंडिविजुअल एक करने के लिए आ रहा है और एक नॉन इंडिविजुअल, ठीक है। तो जैसा सभी जानते हैं कि यूट्यूब चैनल हम लोग चलाते हैं तो कोई एक आदमी ही चलाता है, मतलब इंडिविजुअल है। तो आपको ऊपर वाले ऑप्शन यानी इंडिविजुअल वाले में करना है क्लिक, ठीक है। तो इंडिविजुअल वाले में क्लिक करके आपको फिर से नीचे नेक्स्ट में कर देना है क्लिक। और जैसे ही आप देखिए नेक्स्ट पे करेंगे क्लिक, आपको देखिए फिर से ये नीचे क्या ऑप्शन आ गया कि are you a citizen और रेजिडेंट ऑफ the United, मतलब आप यूनाइटेड स्टेट के नागरिक हो कि नहीं। तो हम इंडिया के हैं, हम वहाँ के तो है नहीं, तो हमें कर देना है नो पे क्लिक और नो फिर से आपको कर देना है नेक्स्ट पे क्लिक। तो जैसे ही नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे तो फिर देखिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा। अब इसमें देखिए दो टाइप है, एक W eight B E N और दूसरा है W eight E C I. तो इसमें कन्फ्यूजन वाली कोई भी बात नहीं है, सिंपल से इसमें ये देखिए लिखा भी है इंडिविजुअल के लिए हमको ऊपर वाला करना है क्लिक, और जो इंडिविजुअल नहीं है, जो बिजनेस टाइप का उसमें नहीं, तो हम इंडिविजुअल हैं तो ऊपर वाला यानी इंडिविजुअल वाले पे करेंगे क्लिक, ठीक है। तो W एट बी ई एन। अब आपको नीचे स्टार्ट वाले में फिर से कर देना है क्लिक। तो जैसे हम स्टार्ट वाले में देखिए करते हैं क्लिक, तो देखिए अब आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, ठीक है। अब देखिए आपको क्या क्या ऑप्शन यहाँ पे खुल रहे हैं, ये देखिए ध्यान से आप देख लीजिए। आपको यहाँ पे नाम आ जाएगा, देखिए कुछ इस प्रकार से कि जिस नेम से आपने एडसेंस अकाउंट बनाया था, ठीक है, वो आपका यहाँ पे ये देखिए नाम दिख जाएगा, ये देखिए, ठीक है, जो आपने एडसेंस अकाउंट बनाते समय डाला था, ठीक। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ये देखिए, अब आपको यहाँ पे कोई बिजनेस करते हैं तो बिजनेस नेम डालना है, तो ये ऑप्शनल है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। कंट्री ऑफ सिटीजनशिप, आप जिस इसको आपको भरना है, ठीक है। तो आप कौन सी कंट्री में है, तो इसमें आप जब क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आप हम भैया इंडिया का हैं तो हम इंडिया जो है सर्च कर लेते हैं, ठीक है। तो ये देखिए हमारा इंडिया आ गया, तो हम कर देते हैं इंडिया में क्लिक, ठीक है। तो ऐसे कर दिया हमने कंट्री वाले में इंडिया अपना क्लिक कर दिया। उसके बाद जब आप नीचे जाएंगे तो ये देखिए आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ये यहाँ पे यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस इसमें आपको देखिए फॉरेन टी आई जो टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, तो हमारे इंडिया में जो टैक्स आइडेंटिफिकेशन के लिए जो आईडी हमें दी गई है वो हमारा पैन कार्ड है, तो हमारा वही पैन कार्ड के नंबर डाल देना है, जिसके नाम से आपने एडसेंस अकाउंट बनाया था उसी का जो है आपका पैन कार्ड का यहाँ पे नंबर डाल देना है। कार्ड नंबर भी डाल दे डाल दिया है। अब आपको सिंपली फिर से नीचे नेक्स्ट वाले में कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप नेक्स्ट वाले में क्लिक करेंगे आपका फिर से जो है पेज पेज जो है देखिए अपलोडिंग लेगा। अब देखिए इसमें सिंपल से आपको वही पूरा अपना एड्रेस भरना है जो कि आपने एडसेंस अकाउंट बनाते समय अपना पूरा डाला था। ये देखिए मैं आपको पूरा देखिए यहाँ ऊपर क्लिक करके दिखा देता हूँ, दिखा ये तो देखिए ये आपका पूरा आ जाएगा टैक्स आइडेंटिटी जो आपका जिस नाम है और पैन कार्ड नंबर जो भी है। अब इसमें क्या बोला है, परमानेंट रेजिडेंस एड्रेस, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, रिक्वायर्ड टू सबमिट एड्रेस, ठीक। तो इसमें आप कर दीजिए चेक मार्क, ठीक है। इसमें हमने क्लिक कर दिया। अब ये कहने का मतलब ये जो आपका यहाँ पे है इसमें आप चेक कर दीजिए, जैसे मैंने कर दिया, ठीक है। अब कंट्री हमारा इंडिया है, अगर आपका गलत हो तो आप यहाँ से फिर से क्लिक करके इंडिया कर लीजिए। अब चलिए आप अपना यहाँ पे पूरा एड्रेस भर दीजिए जो आपने एडसेंस अकाउंट में डाला है, ठीक है। तो ये देखें हमने अपना पूरा जो है एड्रेस डाल दिया है। तो कंट्री के बाद आपको एड्रेस लाइन वन में, उसके बाद आप एड्रेस लाइन टू में जो आपका पता हो वो डाल देना है, और उसके बाद टाउन या सिटी में आपको अपने शहर का नाम दे, डाल देना है। फिर पिन कोड डाल देना है आपको अपने यहाँ का, और जहाँ पे आप रहते हैं उसके बाद आपका जो प्रदेश है। तो मैंने देखिए सारा चीज़ अपना यहाँ पे भर दिया है। उसके बाद इसमें देखिए क्या बोल रहा है, postal address is same as permanent residence address, मतलब जो आपका परमानेंट रेजिडेंस एड्रेस है या जो एड्रेस आपने अभी डाला है, ठीक है, एडसेंस अकाउंट में, तो क्या आपका सेम है? अगर सेम है तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। अगर मान लीजिए पत्राचार के लिए या डॉक्यूमेंट अब भेजने के लिए अगर आपका कोई जगह बदल गया हो तो आप नीचे यहाँ पे अपना ऑप्शन जो है दूसरा पता भर सकते हैं। अगर आपका पता एड्रेस सेम है दोनों तो आप इस वाले पे कर दीजिए, यहाँ पे ये देखिए जो बॉक्स है इसी पे आप कर दीजिए चेक।
ये देखिए ये आपका जो ये बॉक्स है इसी पे आपको कर देना है चेक। तो जैसे ही हम इसमें चेक कर देते हैं, देखिए आपको फिर से जो है नेक्स्ट का ऑप्शन आ गया, तो आप फिर इसी कर दीजिए नेक्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक। अब उसके बाद क्या बोल रहा है कि ट्रीटी, इसमें क्या बोल रहा है, are you claiming a reduce rate of withholding under tax treaty. बिल्कुल हमारा इंडिया जो है उसका समझौता हुआ है यूएस के साथ, तो हम बिल्कुल इसका क्लेम करते हैं बेनिफिट के लिए। तो हमें क्या करना है, यस, ठीक है, resident of the country claiming treaty with the US, ठीक है। तो सिंपली हम ट्रीटी हैं इसलिए हमें इसी, इसी यस वाले पे कर देना है क्लिक। तो जैसे ही हम यस वाले में करेंगे क्लिक, फिर आपको क्या residence of the country claiming treaty, ठीक, फिर से आपको इसमें चेक कर देना है नीचे। अब उसके बाद आपको कंट्री कौन सा, जिस कंट्री में रहते हैं, इंडिया में रहते हैं, तो हमें इंडिया अपना डाल लेना है। तो चलिए हम अपना इंडिया डाल लेते हैं, कहाँ गया इंडिया, ये देखिए, तो हम अपना इंडिया डाल लेते हैं। तो जैसे हमारा इंडिया हमने अपना ऑप्शन डाला यहाँ पे, ये देखिए, तो उसके बाद आपको नीचे क्या करना है, सर्विस हम कौन सी लेते हैं, एडसेंस की ले रहे हैं, तो हमको क्या करना है, एडसेंस वाले में कर देना है क्लिक, ठीक है। अब आर्टिकल आपको ऑटोमेटिक एक ही दिखाएगा, नीचे आपको फिर से करना है आर्टिकल एंड पैराग्राफ, ये सेवन वाले पे, दूसरे वाले में नीचे विथ रेट जीरो, तो आपको जीरो परसेंट इसका रिड्यूस रेट कर रखना है। फिर आपको नीचे क्या कर देना है, चेक मार्क लगा देना है। और उसके बाद फिर से आपको करना है मोशन पिक्चर एंड टीवी, ये पहले वाले ऑप्शन में फिर से आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो फिर से आपको आर्टिकल एंड पैराग्राफ ऑटोमेटिक एक ही दिखाएगा जब आप क्लिक करेंगे, तो बस ट्वेल्व वाला आपको इस पर सिलेक्ट कर देना है। दूसरे वाले में आपको क्या करना है, फिफ्टीन परसेंट जो है आपको पंद्रह परसेंट रिड्यूस रेट सेट करना है। फिर से आपको नीचे कर देना है, चेक कर देना है। और उसके बाद आपको अदर ये नीचे वाले पे भी कर देना है, आपको ऑप्शन चेक कर देना है, ठीक है। तो जब आप इस पर चेक कर देंगे तो आपको फिर से देखिए आपको एक आर्टिकल एंड पैराग्राफ फिर से ये ऑटोमेटिक आपको खुलेगा, फिर से ये ट्वेल्व वाला कर देना है ये जी, इसमें फिर से आपको पंद्रह परसेंट रेट कर देना है। आप इसको ध्यान से देख लीजिएगा अपना। अब फिर से आपको नीचे कर देना है चेक, और जैसे ही आप चेक करेंगे तो फिर से आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फिर देना है I confirm, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या कर देना है, कन्फर्म आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, चेक लगा देना है। ये, ये देखिए आपको इसी कन्फर्म वाले में कर देना है चेक। तो चेक करने के बाद फिर से आप कर दीजिए नेक्स्ट, और नेक्स्ट करने के बाद ये आपको फिर इस प्रकार से कुछ देखिए पेज खुलेगा। तो इसमें क्या बोल रहा है नीचे आपको your signature full legal name, ठीक है। तो आपको क्या करना है, फिर से वही आपने जो नाम डाला है आपका जो आईडी में, यानी जो आपका पैन कार्ड में नेम है वही अपना यहाँ पे नाम डाल देना है, लीगल नाम, ठीक है, जिसके आप पैन कार्ड आईडी यहाँ पे दे रहे हैं।
ठीक है, तो हमने यहाँ पे फुल अपना नाम डाल दिया है जो कि हमारा पैन कार्ड पे था। ठीक है, तो नाम डालने के बाद अब नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा है are you the person listed in the signature section. ठीक, तो आपको भी इसमें कर देना है यस वाले में, पहले वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है, चेक कर देना है। और उसके बाद फिर से आपको कर देना है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक। तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्या क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्या आएगा, देखिए कि activities and service performed in the US, तो इसमें आपको करना है नो। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, तो इसमें हमने नो कर दिया। उसके बाद फिर से आप नीचे चेक कर दीजिए, ठीक है, सर्टिफाई अपने से कर दीजिए, चेक लगा दिया। उसके बाद स्टेटस चेंज, ये आपको क्या बोला, दो ऑप्शन नीचे मिला, I am providing tax info for a new और एग्जिस्टिंग पेमेंट। कहने का मतलब अगर आपने Adsense से एक भी बार अभी तक पेमेंट नहीं लिया है, पेमेंट आपका Adsense से अभी तक नहीं आया है, कोई भी पेमेंट एक भी नहीं आया है, तो आप ऊपर वाला क्लिक करिए। और नीचे वाला अगर आप एक आध एक कम से कम एक या जो भी बार आप अगर पेमेंट Adsense से ले गए हैं, ले चुके हैं, मतलब आप पुराने हैं, तो आप नीचे वाला क्लिक करिए। तो क्योंकि मेरा अभी Adsense से कोई एक भी पेमेंट अभी तक नहीं आया है, तो मैं अभी सबसे ऊपर वाला मतलब एग्जिस्टिंग वाला क्लिक करूंगा, क्योंकि अभी मेरा एक भी पेमेंट नहीं आया है। तो चलिए मैं, अगर आपका आया है तो आप नीचे वाला क्लिक कर सकते हैं। तो अब फिर से आपको कर देना है इसी नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक। तो जैसे ही आप देखिए सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये देखिए कुल देखिए आपका पूरा ये फॉर्म सब चीज़ अप्रूव्ड अप्रूव्ड करके दिखा दिया और तुरंत आपको एक मेल भी आ जाएगा आपको Adsense आपके अकाउंट में, ठीक है, कि आपको मेल के द्वारा बता दिया जाएगा कि आपका जो है पूरा ये यूएस टैक्स इंफॉर्मेशन फॉर्म जो है सक्सेसफुली सबमिट हो गया है।
तो दोस्तों I hope कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। video अगर आपको पसंद आए हो तो लाइक करके आप अपना सपोर्ट जरूर दीजिए। मान लीजिए अभी भी, भी आपके मन में video से संबंधित कोई सवाल हो, कोई डाउट हो, कोई भी अगर आपके मन में सवाल हो तो उसको आप बिल्कुल निसंदेह कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी आपका कोई सलाह हो, सुझाव हो, उसको भी आप बता सकते हैं। बाकी चैनल पर अगर नए हो, जैसी आप लोग की इच्छा, चैनल को सब्सक्राइब करके आल वाली घंटी दबा लीजिए। तो बस दोस्तों आज के video में इतना ही, मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट video में। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।